Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं, आज की इस वीडियो हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि name the two sectors of the cottage textile industries, how are they different. यहाँ पे एक्चुअली कॉटेज नहीं होनी चाहिए मेरे हिसाब से, यहाँ पे कॉटन होनी चाहिए। तो कॉटन textile industries के दो सेक्टर्स के नाम बताने हैं, कौन-कौन से दो सेक्टर्स हैं और इन दोनों सेक्टर कैसे डिफरेंट हैं। तो वैसे नाम यहाँ पे डायरेक्टली मैं बता देता हूँ कि कॉटन textile industry की दो हमारी सेक्टर हैं, एक हमारी है ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर, दूसरी है हमारी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर। ठीक है, इसका डिफरेंस हम लोग बाद में देखेंगे, लेकिन सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल जो industries है वो क्या है। तो कॉटन textile industries हमारी एग्रो बेस्ड industries है, क्योंकि एग्रीकल्चर का जो आउटपुट है कॉटन, उसको इन एज ए इनपुट लेके ये कॉटन टेक्सटाइल हमारी ग्रो करती है और वस्त्र बनाती है। ठीक है, वस्त्र यहाँ पे बनाती है। तो कॉटन टेक्सटाइल हमारी एग्रो बेस्ड industries है और एग्रो बेस्ड industries में सबसे बड़ी industries है कॉटन टेक्सटाइल। दूसरी बड़ी हमारी एग्रो बेस्ड industries हमारी है शुगर industries. ठीक है, तो कॉटन textile industries हमारी इंडिया में सबसे बड़ी एग्रो बेस्ड industries है और सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करता है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। ट्रेडिशनली बात करें तो हमारी textile industries हमारी कॉटेज industries हमारी हुआ करती थी, छोटे-छोटे कुटीर उद्योग हुआ करते थे, लेकिन बाद में जब मैकेनाइजेशन हुआ कॉटन industries का तो बाद में बड़े-बड़े उद्योग भी हो गए। ठीक है, अब हम लोग जो हमारी दो सेक्टर्स हैं कॉटन textile industries की उसकी बात करते हैं। तो जैसा कि हमारा पहला सेक्टर है ऑर्गेनाइज सेक्टर, दूसरा है हमारी अनऑर्गेनाइज सेक्टर, इसको हम डिसेंट्रलाइज सेक्टर भी बोलते हैं। अब देखो दोनों हमारे अलग कैसे, डिफरेंस क्या है। तो ऑर्गेनाइज जो सेक्टर है ये आप बात करेंगे, इसमें मशीनीकरण का ज़्यादा यूज़ किया जाता है और इसमें वस्त्र जो हमारी क्लोथ हैं या जो हमारी, आ, जो धागे हैं उसके बनाने के लिए हम क्या इसमें पावर लूम का यूज करते हैं। ठीक है, पावर लूम हमारा इलेक्ट्रिक लूम है, इलेक्ट्रिक से चलती है। लेकिन ऑर्गेनाइज, अनऑर्गेनाइज जो सेक्टर होती है उसमें पावर लूम भी यूज करते हैं और हैंडलूम हाथ से भी बनाते हैं। खादी जो उद्योग होती है वो हमारी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के पार्ट होती है, लेकिन खादी उद्योग ऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, तो पहला हमारा डिफरेंस हो गया। ऑर्गेनाइज सेक्टर में हम क्या करते हैं, पावर लूम का यूज करते हैं, जबकि अनऑर्गेनाइज, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में पावर लूम और हैंडलूम दोनों का यूज करते हैं।
और दूसरा डिफरेंस यहाँ पे है 1950 के दशक में बात करेंगे तो जो हमारी सबसे ज़्यादा जो क्लोथ या जो हमारी धागे की जनरेशन होती थी वो हमारी ऑर्गेनाइज सेक्टर से होती थी टेक्सटाइल प्रोडक्शन में 81 परसेंट की अराउंड होती थी। लेकिन ये बाद में हमारी ऑर्गेनाइज सेक्टर की जो शेयर है टेक्सटाइल में वो हमारी घट गई। 1950 में एक एक, एक क्या यहाँ पे 1950 में इक्यासी परसेंट थी और 2000 के दशक में ये आके 6 परसेंट सिर्फ हो गई है। ठीक है, अभी और भी कम हो गया होगा। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर की जो शेयर है textile industries में वो हमारी बहुत ज़्यादा रिड्यूस हुई है, जबकि ऑर्गेनाइज सेक्टर की जो शेयर है टेक्सटाइल में वो हमारी बढ़ी है। ठीक है, ये हमारी दूसरा मेजर डिफरेंस हो गया। इसके अलावा हमारी ऑर्गेनाइज सेक्टर की जो शेयर है, ऐसा नहीं कि ऑर्गेनाइज सेक्टर हमारी टोटली यहाँ पे बंद हो गए हैं करना, ये शिफ्ट किए हैं अपना प्रोडक्शन टेक्सटाइल पे ना करके सिंथेटिक जो कॉटन है, पॉलिस्टर है, ये सब बनाने में ऑर्गेनाइज सेक्टर ज़्यादा वहाँ पे बना रहे हैं। ठीक है, तो ऑर्गेनाइज सेक्टर का शेयर हमारा सिंथेटिक जो फाइबर है उसको बनाने में किया जा रहा है। और अनऑर्गेनाइज सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे पावर लूम जो इलेक्ट्रिक लूम का जो प्रोडक्शन है वो हमारे बढ़े हुए हैं। अभी टोटल हैंडलूम हैंडलूम की जो आउटपुट होती है उसका 59 परसेंट ऑर्गेनाइज सेक्टर के इलेक्ट्रिक लूम से होता है। ठीक है, तो ये भी हमारा डिफरेंस है। और इसके अलावा ऑर्गेनाइज सेक्टर की जो आप बात कर करेंगे, इसकी जो क्वालिटी होती है कपड़े बनाने की या धागे की, वो अच्छी होती है as compare to unorganised sector. लेकिन एम्प्लॉयमेंट जनरेट हमारा अनऑर्गेनाइज सेक्टर ज़्यादा करता है as compare to organise sector. तो ये हमारा मेजर डिफरेंस हो गया और दोनों ही हमारी textile industries का पार्ट है। तो यही आपसे पूछ रहा था cotton textile industries के दो सेक्टर्स कौन कौन सी है, organised sector and unorganised sector. और यदि और बात करें cotton textile का तो हमारी एग्रो बेस्ड industry तो है ही, लेकिन ये हमारी pure raw material based industries है। यानी जितनी रॉ मटेरियल, एक के जी की रॉ मटेरियल आप लगाओगे कॉटन को तो एक के जी ही हमारे कपड़े बनेंगे या उसके धागे बनेंगे। ठीक है, तो ये हमारी मेजर डिफरेंस आपको देखने को मिलते हैं cotton textile industries के दो सेक्टर्स के। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope जो डिस्कस किए आपको पसंद आए होंगे। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक से। Thank you.